Hello everyone, welcome back to the Treasure of Knowledge. तो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ हमारी class 12th English का संभावित पेपर यानी कि गेस पेपर। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जो क्वेश्चंस आज मैं आपको इस पेपर में बताने वाला हूँ सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है और हमारे आने वाले एग्जाम में आने के चांसेस इनके बहुत ज़्यादा हैं। जी हाँ स्टूडेंट्स, इसलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इस क्वेश्चंस को समझते हैं। देखिए, ये हमारा संभावित पेपर है यानी कि गेस पेपर है। 100% इस पेपर के आने का दावा मैं बिल्कुल नहीं करता हूँ, लेकिन ये बात भी सत्य है कि इसमें जो क्वेश्चंस आपको बताए जा रहे हैं ये सभी इंपॉर्टेंट हैं और इनमें से ही और इसी तरह से ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं। तो चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा section A, reading skill, passage number first. तो ये यहाँ पे एक हमारा पैसेज है, इस पैसेज को आप देखिए और इसके क्वेश्चंस के आंसर्स आप खुद से प्रैक्टिस करिए, इजीली आपसे बन जाएंगे। तो इनके आंसर्स की प्रैक्टिस आपको खुद करना है। आज आपको दिन भर यही करना है, इस पूरे पेपर को लर्न कर लेना है, ठीक है। तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले सेक्शन ए और reading skill, question number first, read the following passage carefully and answer the questions given below. ये रहा हमारा पैसेज और ये रहे इसके क्वेश्चंस, ठीक है। Where did doctor Ambedkar teach, ठीक है, ये इसके क्वेश्चंस हैं और ये ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, ठीक है। मैं आपको इस पेपर की पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन पहले पेपर को समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ग्रामर का पोर्शन तो मैं आपको एक्सप्लेन इसी वीडियो में कराने वाला हूँ, ठीक है। तो ये आपका पैसेज है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। ये सभी क्वेश्चन है, आपको पीडीएफ इसकी मिल जाएगी। ये हमारा आ गया क्वेश्चन नंबर सेकंड, ठीक है। इसमें आपको करना क्या है, देखिए, read the following passage carefully and make notes. आपको नोट्स बनाना है, ठीक है, और आपको हेडिंग सब हेडिंग का यूज़ करना है और आपको एब्रीविएशन का भी यूज़ करना है जहाँ पे नेसेसरी हो, और आपको टाइटल भी प्रोवाइड कराना है, ठीक है। समरी नहीं पूछी जाएगी बच्चों। कुछ स्टूडेंट्स समरी बना के आ जाते हैं और कंफ्यूज होते हैं। समरी पहले आती थी लेकिन अब समरी नहीं आती, अब ओनली आपसे नोट्स बनवाए जाते हैं। क्या बनवाए जाते हैं? नोट्स, नोट्स, और आपसे पूछा जाता है टाइटल, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपको यही करना है, इसके आपको नोट्स बनाना है और आपको टाइटल प्रोवाइड कर देना है। और आपको यहाँ पे नीड हो वहाँ पर आप एब्रीविएशन का यूज़ करेंगे। एब्रीविएशन मतलब कि किसी भी वर्ड का संक्षिप्त रूप है, उसको शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। जैसे गवर्नमेंट को हम जी ओ वी टी लिखते हैं और एग्जामिनेशन को एग्जाम लिखते हैं, डिस्ट्रिक्ट को डिस्ट लिखते हैं, ये एब्रीविएशन होता है, ठीक है। तो ये आपका 4 नंबर के क्वेश्चन है, इसकी भी प्रैक्टिस आपको सेल्फ करना है। आगे बढ़ते हैं सेक्शन बी की तरफ। ये रहे सेक्शन बी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो इन क्वेश्चंस के आंसर्स को आपको लर्न कर लेना है अगर अभी लर्न नहीं है तो। जी हाँ स्टूडेंट्स, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखो पहला वाला, You are Aishwarya Patel, student of class twelfth of government higher secondary school Dewas. You have found a bag in the school playground. You have found a bag in the school playground. आपको अपने स्कूल के प्लेग्राउंड में एक बैग मिला, ठीक है। Prepare a notice for the school notice board giving the information about the bag. तो आपको एक नोटिस तैयार करना है और स्कूल नोटिस बोर्ड पे इसको पेस्ट कर देना है, इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराते हुए उस बैग से रिलेटेड, यानी कि जो बैग आपको मिला है उस बैग का आपको कलर बताना है, उस बैग के अंदर क्या कुछ है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करा देना है। इससे कि उस बैग का जो ऑनर होगा वो ईजिली अपने बैग को वापस ले लेगा, ठीक है ना। तो ये आपको एक नोटिस तैयार करना है, ठीक है, इसको आप लर्न कीजिए। इसके बाद हमारा और में क्वेश्चन देखिए कौन सा है। You are the secretary of society of preventing of cruelty to animals, prepare an attractive poster appealing the people to be kind animals. तो ये don't be cruel to animals वाला पोस्टर है, तो ये भी आपको ऑलरेडी लर्न होगा, लर्न नहीं है तो आप लर्न कर लीजिएगा, ठीक है। पूरे क्वेश्चंस को आपको लर्न करना है आज, अगर जो लर्न नहीं है, ठीक है, इन सबको राइट करके देखना है, यानी कि आपको अपना पेपर देना है, आज आपको ये पेपर देना ही है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं फोर्थ नंबर का question. You are Shubh Chauhan residing at A thirty three Basant Kunj Gwalior, write letter to the municipal chairman complaining about the poor sanitary condition of your locality. तो यहाँ पर आपको एक लेटर राइट करना है, ठीक है। तो लेटर में आपको क्या करना है, म्यूनिसिपल चेयरमैन को लेटर राइट करके कंप्लेन करना है आपके poor sanitary condition of your locality, मतलब कि आपके एरिया की जो कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा पुअर है, तो वहाँ पे जाके आपको एक लेटर को लिखना है जिससे कि आप अपने यहाँ की प्रॉब्लम्स को मेंशन कर सके उस लेटर में, ठीक है। इसके बाद देखिए ये और में है, ये और में है, तो और में देख लीजिए यहाँ पे इस लेटर को, you are Mohan Verma living at 121 Sharda colony Jabalpur, write a letter to your father about your hostel life as you have joined hostel recently. तो आपको अपने फादर को एक लेटर राइट करना है, क्योंकि ये इनफॉर्मल लेटर है और आपको अपने फादर को हॉस्टल लाइफ के बारे में अवेयर कराना है, उन उसके बारे में आपको बताना है, क्योंकि आपने रिसेंटली हॉस्टल को ज्वाइन किया है, यानी कि हॉस्टल में <coughs> आप रहते हैं और आपको उसके एटमॉस्फेयर के बारे में, उसकी लाइफ के बारे में आपको अपने फादर को एक लेटर लिखकर अवगत कराना है कि किस तरह से हॉस्टल में आपकी लाइफ होती है, किस तरह से आपको वहाँ पे खाना मिलता है, किस तरह कब आपको उठना पड़ता है, कब आपको सोना पड़ता है, ये सारी कुछ आपको ईच एंड एवरीथिंग इन्फॉर्मेशन आपको अपने फादर को प्रोवाइड करा देना है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये और वाला क्वेश्चन था आपका, ये इनफॉर्मल, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आ जाते हैं हम रिपोर्ट पे, पैराग्राफ पे, तो ये आपका क्वेश्चन है, वैल्यू ऑफ गेम्स के बारे में आपको लिखना है, और मैं आपको यहाँ पे लिखना है produce an article harmful effect of junk food के बारे में आपको लिखना है, ठीक है। अब आ जाते हैं हम सेक्शन सी पे, ग्रामर। ये रही आपकी ग्रामर, ठीक है। ग्रामर का लेवल लगभग इस तरह से ही आने वाला है। ग्रामर की पहले से मैं आपको प्रैक्टिस कराता आ रहा हूँ और इसमें भी जो क्वेश्चंस आपको ग्रामर के दिए गए हैं ये सभी इंपॉर्टेंट है। मतलब कि ग्रामर का लेवल लगभग ऐसा ही होने वाला है, हो सकता है इससे थोड़ा सा ज़्यादा भी हो, ठीक है। तो इसकी प्रैक्टिस आपको अच्छे से करना है। चलो मैं आपको इसके सॉल्यूशन बता देता हूँ। First question, her soul rest in peace, इसका आंसर आपका मे है। Second number, the tallest of these girls next door to me, इसका राइट आंसर लिव्स होगा। दे हैव हार्डली, इसका आंसर आपका एनी होगा। Mister David is a European, यहाँ पे ए आएगा, और यू नीड, यहाँ पे नीड आएगा, और he work hard he failed, यहाँ पे दो आएगा, ठीक है। ये इसके राइट आंसर्स हैं। इसके बाद हमारा do as directed, if it rains we will not play, तो इसका जो राइट आंसर होगा unless it rains we will play, unless it rains we will play, ये राइट आंसर है, आप नोट कर लेना, ठीक है। We live here since 1952 का हो जाएगा we have been living here since 1952। I know the man का होगा the man is known to me, the man is known to me. A dog bit my friend का a dog did not bite my friend, ये राइट आंसर होगा। He saves money to buy a car, ये इसका राइट आंसर है। I don't know who they are, full stop, ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिखकर आपको नहीं बताया, ओरल आपको बताया, तो आप वीडियो को स्लो मोशन में प्ले करिएगा और या फिर आप इसको आ, एक बार रीप्ले करके डबल से आंसर्स को लिख लीजिएगा, ठीक है। सेक्शन डी, ठीक है, ये इसके क्वेश्चन है, इसकी भी आपको प्रैक्टिस करना है। ये एक्सटेट है आपके, तो ये आप देख लीजिए यहाँ पे। और क्वेश्चन नंबर 9, इसके बाद आपको क्वेश्चन आंसर की तरफ आगे बढ़ना है। ये रहे क्वेश्चन आंसर, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस आपको लर्न करना है, इसकी आपको प्रैक्टिस करना है, ये पेपर आपको आज देना है, ठीक है। तो ये रहे आपके क्वेश्चन आंसर। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अदरवाइज इसकी पीडीएफ तो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल ही जाएगी, ठीक है। ये रहे और ये क्वेश्चन आपके रहे। बच्चों एक भी क्वेश्चन मत छोड़ना, ये सारे क्वेश्चंस जो मैंने आपके लिए निकाले हैं ये सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, ये आपके एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, इसलिए इनकी आपको प्रैक्टिस करना है। अगर आप ट्रस्ट करते हैं तो, अगर ट्रस्ट नहीं करते हैं तो फिर एज यू लाइक, ठीक है। इसलिए इस पेपर को आप लाइटली बिल्कुल भी नहीं लीजिएगा और इसकी अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आप 100% इसी पेपर के ऊपर डिपेंड हो जाएं। आपकी जो स्टडी चल रही है आपको वो करते रहना है। जिस तरह से आप क्वेश्चन आंसर लर्न कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप उसको कंटिन्यू रखिए। हाँ, लेकिन ये जो पेपर है आप इसको ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। इसको सोल्व करके देखिए, सारे क्वेश्चन के आंसर जो आपसे नहीं बन रहे हैं उनको आप लर्न करिए, ठीक है। उसके बाद आप फिर डबल से राइट करके देखिए, इससे आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी और ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thanks for watching.